जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आपके अपने परिवार Suresh Result पर। साथियों, आप लोग कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे, अपनी तैयारी ज़बरदस्त मेहनत और लगन के साथ कर रहे होंगे। इसीलिए आज आप डट जाइए हमारे साथ, क्योंकि आज हम gk gs के बहुत अच्छे, बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं। ये UP Police में सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगे, इसीलिए आप इस वीडियो को अवश्य देखना, क्योंकि आज जितना भी मैं कराऊंगा ये सारा बहुत अच्छा है और आपका सिलेक्शन दिलाने वाला एक क्वेश्चन है। स्टार्ट करते हैं वीडियो का। आज का हमारा जो पहला प्रश्न है उसमें क्या लिखा है, क्वेश्चन में लिखा है भारत का प्रथम आक्रमणकारी आक्रमणकारी शासक थे। यानी ये आपको बताना है कि जो भारत पर आक्रमण कर रहे थे। पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। ए में दिया है शक, बी में दिया है हखामनी, सी में दिया है कुषाण और डी में दिया है यवन। तो आपको इन चारों ऑप्शनों को ध्यानपूर्वक देखना है, फिर आंसर देना है कि कौन सा आंसर राइट है। देखिए, भारत पर प्रथम आक्रमणकारी शासक की बात की जाए तो वह हखामनी थे, यानी ये हखामनी लोग थे जो भारत पर आक्रमण करने आए थे। ये आपका पहला प्रश्न था और इस प्रश्न का I hope, मैं उम्मीद करता हूं कि अधिक से अधिक बच्चे इसका आंसर जानते होंगे। अगर आपको नहीं पता है तो अगले प्रश्न का आंसर दीजिए। अगला प्रश्न इससे भी अच्छा और शानदार तरीके से मैंने प्रश्न लाए हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, लिखा है कि भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम आक्रमणकारी साइरस द्वितीय कहाँ का शासक था। अब बात करते हैं यही कि भारत पर पहले आक्रमण करने वाले साइरस जो द्वितीय है वो कहाँ का शासक था, ये आपको बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। ए में दिया गया है चीन, बी में दिया गया है मंगोल, सी में दिया है पारसिया और डी में दिया गया है अरब। तो इन चारों ऑप्शनों को आपको ध्यानपूर्वक देखना है और फिर बताना है कि कौन सा आंसर राइट है। I hope, मैं उम्मीद करता हूं कि अधिक से अधिक बच्चे इसका आंसर जानते होंगे। देखिए, भारत पर प्रथम आक्रमणकारी की बात करें और वो कौन था, साइरस था। और ये कहाँ का शासक था, तो आपको बताना था ये पारसिया का शासक था। कहाँ का? पारसिया का। पारसिया कहाँ पर है? अरब देशों की उधर पड़ता है, यूरोप। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर थ्री है कि कह रहा है अरवेला का युद्ध तीन सौ इकतीस ईसा पूर्व में किसके मध्य हुआ था। ये आपको बताना है कि चार ऑप्शन दिए गए हैं। ए में दिखा है सिकंदर पोरस, बी में दिखा है सिकंदर फिलिप्स और सी में लिखा है सिकंदर दारा तृतीय और डी में लिखा है इनमें से कोई नहीं। तो आपको देखना है कि ये जो है अरवेला का युद्ध किसके किसके बीच हुआ था, ये आपको बताना है।
तो अरबेला का युद्ध जो 331 ईसा पूर्व में हुआ था, ये सिकंदर और दारा तृतीय के बीच में हुआ था। ये आपको तैयार रखना है और याद करके चलना है। इस प्रश्न का जो जवाब है वो सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। इस प्रश्न का मैं उम्मीद करता हूं कि अधिक से अधिक बच्चे जवाब देंगे। लिखा है क्वेश्चन नंबर फोर में कि भारतीय इतिहास के स्रोत के रूप में प्रारंभिक भारतीय इतिहास का ज्ञान प्राप्त होता है। ये हमें बताना है कि भारतीय इतिहास के जो स्रोत हैं, स्रोत के रूप में हमें सबसे पहले जानकारी किसके माध्यम से प्राप्त होती है, ये हमसे पूछा गया है। चार ऑप्शन है। ए में लिखा है यूनानी और ईरानियों के लेख से, बी में लिखा है ईरानी ची एवं चीन यात्रियों के लेख से, चीनी यात्रियों के लेख से, सी में लिखा है चीनी एवं मकदूनिया के यात्रियों के लेख से, और डी में लिखा है अरबी एवं चीनी यात्रियों के लेख से। तो अब आपको बताना है कि ये कहाँ के लेखों के माध्यम से हमें ये पता चलता है। तो आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ कि अधिक से अधिक बच्चे इस प्रश्न का आंसर जानते होंगे। नहीं जानते हैं तो आप देख लीजिए, इसका आंसर होगा डी, क्योंकि अरब अरबी लोग और चीनी यात्रियों के माध्यम से ही हमें सारी जानकारियाँ मिलती हैं इतिहास के बारे में। तो इसलिए इस प्रश्न का जो आंसर होगा डी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। लिखा है हखामनी शासक एक खास लिपि भारत में लेकर आए। ये आपको बताना है कि वह खास लिपि कौन सी है। ए में लिखा है पाली, बी में लिखा है ब्राह्मी, सी में लिखा है खरोष्ठी और डी में लिखा है इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि हखामनी जो शासक हैं, हखामनी जो शासक हैं वो भारत पर कौन सी एक खास लिपि लेकर आए हैं। भारत के लिए, भारत में एक खास लिपि लेकर आए हैं, वो कौन सी है। तो चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा राइट है ये आपको बताना है। आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ कि बहुत से साथियों का इसका आंसर पता होगा, जिनको नहीं पता है वो देख लीजिए। देखिए जो खरोष्टी लिपि है ये खास लिपि थी और इसी को हखामनी शासकों द्वारा लाए गए थे। ये खरोष्टी लिपि यानी सी ऑप्शन राइट है। तो आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले आप सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दो। अगर वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है तो अपने दोस्तों के पास शेयर कर दो। पहली बार चैनल पर जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सिकंदर महान कहाँ का शासक था? अब हमसे पूछा गया है कि सिकंदर महान है वो कहाँ का शासक था। चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से कोई एक राइट है, ये आपको बताना है कि कौन सा सही है। ए में लिखा है ईरान, बी में लिखा है मकदूनिया, सी में लिखा है भारत और डी में लिखा है इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि जो सिकंदर महान है वो भारत का कहाँ का शासक था, यानी सिकंदर महान है वो कहाँ का शासक था और भारत पर आक्रमण किया था, तो उससे पहले वो कहाँ का शासक था। तो सिकंदर महान ईरान का शासक नहीं था, यानी ए ऑप्शन गलत है। मकदूनिया का शासक था, ए ऑप्शन सही है, सी वाला ऑप्शन गलत है और डी वाला ऑप्शन गलत है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा वो बी ऑप्शन राइट होगा, यानी मकदूनिया का शासक था, ये आपको ध्यान रखना है। सिकंदर महान कहाँ का शासक था, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आया है और ये प्रश्न बहुत इम्पोर्टेंट है, इसीलिए साथियों इस प्रश्न को आप तैयार करते हुए चलना और ये परीक्षा के लिहाज से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है, कह रहा है उस वीर भारतीय राजा का नाम बता दीजिए जिससे सिकंदर ने झेलम के तट पर पराजित किया था। अब ये बताना है कि वह वीर राजा कौन है जिसने जिसे सिकंदर ने झेलम के तट पर पराजित किया था। उस वीर राजा का नाम बताना है कि वह वीर राजा कौन सा है जो सिकंदर ने झेलम के तट पर पराजित किया था, ये प्रश्न है। ए में लिखा है आम्भी, बी में लिखा है पोरस, कहीं कहीं पोरस भी लिखा होता है, कहीं कहीं पुरु लिखा होता है। सी में लिखा है चंद्रगुप्त मौर्य और डी में लिखा है महापद्मनंद। तो आपको बताना है कि वह कौन सा महान शासक था या वीर राजा है जिसे सिकंदर ने झेलम के तट पर पराजित किया था। तो आपको पता होगा इस प्रश्न का आंसर, तो इस प्रश्न का आंसर बी ऑप्शन राइट है, यानी पुरु जो थे, पुरु को सिकंदर ने पराजित किया था, ये आपको याद रखना है। और वो कहाँ पराजित किया था, झेलम तट के पास में पराजित किया था, ये भी प्रश्न आता है और इस प्रश्न को आप ध्यानपूर्वक देखकर चलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन के बाद एट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट हमसे क्या पूछ रहा है, लिखा है फर्श पर्सपोलिस लेख, पर्सपोलिस लेख और नक्श ए रुजम लेख मिले संतु गदर हिंदू के तात्पर्य हैं। तो इनके सबके तात्पर्य मतलब ये जो लेख हैं इनमें ये कुछ वर्ड मिले हैं इनको, जिसमें सत, सतगु, गदर और हिंदू से तात्पर्य है, इनके अर्थ क्या है ये आपको बताने हैं।
तो आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आप समझ में आया होगा। सतगु का मतलब क्या है, गदर का मतलब क्या है और हिंदू का मतलब क्या है। तो देखिए सतगु का मतलब है सप्तऋषि और गदर का मतलब गांधार और डी का मतलब यानी सिंधु का मतलब है सिंधु घाटी। तो ये सिंधु घाटी से जो है वहीं से, तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा आंसर आपका राइट है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा आपका आंसर राइट है। तो यहाँ पर आपका आंसर कौन सा है, तो सी बी वाला ऑप्शन राइट है, बी वाला आपका आंसर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ा जाए तो अगला प्रश्न देखते हैं कौन सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप देखेंगे इसको, चलिए तो आपको बताना है हर्यक वंश के, हर्यक वंश किस वंश की शाखा थी, ये आपको बताना है। चार ऑप्शन दिए गए, ए में है नाग वंश, बी में दिया है शिशुनाग वंश, सी में दिया है नंद वंश और डी में दिया है मौर्य वंश। तो आपको बताना है हर्यक वंश किस वंश की शाखा थी। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, कौन सा ऑप्शन राइट है ये आपको बताना है कि हर्यक वंश जो है वो किस वंश की शाखा थी, ये आपको बताना है। तो ये प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है मेरे साथियों, मेरे दोस्त, मेरे भाई बहन। ये क्यों इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न एक जरूर आता है। अगर आपने इस प्रश्न को तैयार कर लिया तो आपने बहुत कुछ तैयार कर लिया। देखिए हर्यक वंश की बात करते हैं, हर्यक वंश किस वंश की शाखा थी, तो ये नाग वंश की शाखा थी। तो ये किस वंश की, नाग वंश की शाखा थी, यानी ए ऑप्शन राइट है। तो इस प्रश्न का आंसर क्या होगा, ए ऑप्शन राइट होगा। हर्यक वंश से पूछा जाता है क्वेश्चन, इसका शासक कौन था, तो इसका शासक कौन था, बिंदुसार था, ये भी आपको याद रखना है। शिशुनाग की वंश की बात करें तो इसके बाद आया था, शिशुनाग ने इसकी स्थापना की थी। नंद वंश की महापद्म नंद ने की थी। चंद्रगुप्त मौर्य की स्थापना, मौर्य वंश की स्थापना किसने की थी, चंद्रगुप्त मौर्य जी ने की थी। ये आपको तैयार करते हुए चलना है, यहाँ तक आपको याद रहेगा। आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है हमसे, क्वेश्चन नंबर टेन हमसे क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन हर्यक वंश का राजा नहीं था। तो निम्नलिखित में से आपको बताना है कि कौन सा राजा है वो हर्यक वंश से संबंधित नहीं है, और बाकी कुछ राजा दिए गए हैं चार ऑप्शन, उनमें से एक वह कौन सा राजा है जो हर्यक वंश से नहीं है। तो ए में लिखा है बिंदुसार, बिंबसार, बी में लिखा है उदायन, सी में लिखा है अशोक और डी में लिखा है नागदशक। तो आपको बताना है कौन हर्यक वंश का शासक नहीं था। तो आपको ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसमें नहीं पूछा है कि हर्यक वंश का शासक नहीं था। हर्यक वंश का संस्थापक की बात करें तो वो बिंदु बिंबसार था, तो ये भी ऑप्शन राइट है। तो हर्यक वंश के बाद उसमें उदयन भी था, उसमें नागदशक भी था। नागदशक हर्यक वंश का अंतिम शासक था। और यहाँ पर जो ऑप्शन होगा वो अशोक है, क्योंकि अशोक देखिए हर एक वंश से नहीं है बल्कि वो केश वंश के है। ये अशोक जो है बी वाला ऑप्शन है, ये वाला राइट है, क्योंकि ये अशोक है वो मौर्य वंश से है। कौन से वंश से है? मौर्य वंश से है। ये आपको पता होगा कि जो अशोक है वो किस वंश से है, मौर्य वंश के शासक है। तो I hope, मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आपको इस प्रश्न में कोई भी दिक्कत नहीं आई होगी। तो प्रश्न बहुत अच्छे और ख़ास अंदाज में पूछा गया है। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन हर्यक वंश का राजा नहीं था। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको पता लगाना था कि कौन सा हर्यक वंश से नहीं है। तीन देखो राजा हैं जो बिंदुसार है, बिंबसार है, उदयन और नागदशक है, ये सब हर्यक वंश के राजा हैं। बाकी कोई अशोक जो है मौर्य वंश के राजा हैं। यही आपसे क्वेश्चन पूछा था कि कौन हर्यक वंश से का राजा नहीं है, तो अशोक नहीं है, बाकी सभी तीनों हर्यक वंश के राजा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ये क्वेश्चन हमारे रिवीजन के लिए बहुत सुपर फास्ट एक्सप्रेस की तरह ये फाइनल मैच है और इस मैच को आपको पूरा देखना है। फिर क्वेश्चन है ग्यारह, लिखा है बिंबसार एक महत्वाकांक्षी शासक था। अब क्वेश्चन है ये बिंबसार एक महत्वाकांक्षी शासक था, उसने साम्राज्य विस्तार हेतु क्या-क्या कार्य किए, ये आपको बताना है। जो हर्यक वंश का राजा बिंबसार है उसने महत्वाकांक्षी राजा था और उसने साम्राज्य विस्तार यानी अपने साम्राज्य को बढ़ाने के लिए क्या-क्या कार्य किए हैं, ये आपको बताना है। चार में ऑप्शन है दिए गए, ए में लिखा है कि वैवाहिक संबंध, बी में लिखा है कूटनीति का प्रयोग, सी में लिखा है युद्धों का प्रयोग और डी में लिखा है इनमें से कोई नहीं।
तो आपको बताना है कि जो बिंबिसार एक महत्वाकांक्षी शासक है वो कहाँ का राजा था, एक उसने अपने साम्राज्य विस्तार को के लिए क्या-क्या परिवर्तन किए थे। तो देखिए बिंबिसार की बात करें, ये बिंबिसार जो है मगध का शासक है और इसने अपने साम्राज्य विस्तार करने के लिए क्या-क्या किया था। सबसे ज़्यादा इसने वैवाहिक संबंध स्थापित किए, यानी इसने अपने सबसे ज़्यादा क्या किया, वैवाहिक यानी विवाह करना ज़्यादा पसंद किया। बड़े-बड़े राजाओं की पुत्रियों से विवाह किया और उनको अपने साम्राज्य में विस्तार करने में मदद मिली। यही उनकी मुख्य कूटनीति थी, यानी वही रणनीति थी। तो इस प्रश्न का जो आंसर होगा वो ए ऑप्शन राइट होगा, यानी विकल्प ए आंसर है। आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक क्लियर हुआ होगा, किसी भी साथी को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है हमसे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है कि बिंबिसार किस धर्म का अनुयायी था। ये आपको बताना है कि बिंबिसार जो है वो किस धर्म का अनुयायी है। ए में लिखा है जैन धर्म, बी में लिखा है बौद्ध धर्म, सी में लिखा है ईसाई धर्म, डी में लिखा है इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि बिंबिसार किस वंश, किस धर्म का अनुयायी था, ये आपसे पूछा है। अनुयायी यानी किसको उन्होंने एक्सेप्ट किया था, कौन से धर्म को एक्सेप्ट किया था। तो इन चारों ऑप्शनों में देखोगे कि बिंबिसार किस धर्म का अनुयायी था, तो देखिए बिंबिसार बौद्ध धर्म का अनुयायी था, ये वाला ऑप्शन बी ऑप्शन राइट है। तो इसका आंसर क्या होगा, बी ऑप्शन राइट होगा। बिंबिसार के समय कहा जाता है कि जब बौद्ध गौतम बुद्ध बीमार थे तो उस समय इन्होंने अपने यानी अपने जो चिकित्सक था जिसका नाम था जीवक, उसको गौतम बुद्ध की सेवा के लिए भेजा था। ये भी आपको याद रखना है और ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के बाद थर्टीन पर पढ़ते हैं। थर्टीन क्वेश्चन हमसे क्या पूछता है कि थर्टीन कह रहा है जैन परंपरा में कुड़िक के नाम से प्रसिद्ध था। एक कुड़िक है जो शब्द, ये किसके नाम से प्रसिद्ध था, यानी कुड़िक किसे कहा जाता था जैन परंपरा में, ये बताना है। ए में लिखा है बिंबिसार, बी में लिखा है अजातशत्रु, सी में लिखा है उदयन और डी में लिखा है मुंडक। तो इनमें आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन राइट है। तो देखते हैं कौन सा साथी सबसे पहले इसका आंसर देता है।
तो इस प्रश्न का आंसर अगर आप देखेंगे तो वो बी ऑप्शन होगा, यानी जैन परंपरा के अनुसार कुणिक के नाम से प्रसिद्ध अजातशत्रु थे, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन के बाद फोर्टीन पर आते हैं। फोर्टीन क्या कह रहा है हमसे, ये क्वेश्चन आप देखते हैं। लिखा है अजातशत्रु सबसे पहले संघर्ष किससे हुआ था। अब आपको बताना है कि जो अजातशत्रु है उसका सबसे पहले संघर्ष किससे हुआ था। कौशल से हुआ था, बल्लियों से हुआ था, मल्लों से हुआ था, किन से हुआ था, ये आपको बताना है। डी में लिखा है कि इनमें से कोई नहीं, तो बताओ कि किससे हुआ था, ये आपसे पूछा गया। तो अजातशत्रु का पहला संघर्ष किससे हुआ था ये आपको बताना है। तो वो मल्लों से हुआ था, यानी सी ऑप्शन राइट है। तो आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी, किसी भी प्रकार से कोई प्रॉब्लम, कोई भी समस्या नहीं आ रही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ा जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर बढ़ते हैं तो फिफ्टीन देखते हैं क्या है। लिखा है काला शोक किस वंश का शासक था। ये आपको बताना है कि काला शोक है वो किस वंश का शासक था। ए में लिखा है हर्यक वंश, बी में लिखा है शिशुनाग वंश, डी में लिखा है, सी में लिखा है नंद वंश और डी में लिखा है मौर्य वंश। तो आपको बताना है कि काला शोक है वो किस वंश का शासक था। तो इन चार ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन राइट है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर जो आंसर देखा जाए तो मेरे साथियों, मेरे दोस्त, कौन सा राइट होगा, तो आप कहोगे सर इसमें बी ऑप्शन राइट होगा। यानी जो काला शोक है वो किस वंश का है शासक, तो आपको बताना था, तो वो शिशुनाग वंश का है। ऐसे ही हर एक वंश का संस्थापक अगर आपसे पूछा जाए तो आप बताओगे बिंबसार है। इस वंश का शासक किसे बताओगे, कहोगे सर बिंबसार है। और बिंबसार आपको पता है। नंद वंश का महापद्म नंद है, मौर्य वंश का चंद्रगुप्त मौर्य है, ये आपको याद रखने हैं। तो इस प्रकार से आपको इन चीज़ों को तैयार करते हुए चलना है, किसी भी प्रकार से कोई समस्या नहीं आनी चाहिए। सिलेक्शन लेना है, हर हाल में लेना है, मेहनत और लगन के साथ लेना है। इसीलिए हमें पढ़ना है और पढ़ने के लिए ऐसी तैयारी कीजिए स्मार्ट तरीके से। स्मार्ट का मतलब हमने क्वेश्चन को सबसे ज़्यादा करना है। इसीलिए आप जुड़ जाइए, सुपर फास्ट एक्सप्रेस है और सबसे ज़्यादा ये चलने वाली क्या है, कहने का मतलब तेज़ पढ़ाने के लिए हमने ऐसे क्वेश्चन बनाए हैं। तो इसलिए आप सबसे ज़्यादा क्वेश्चन करिए करिए और सबसे ज़्यादा सिलेक्शन पहले लीजिए। जितने ज़्यादा अंक होंगे उतना ही ज़्यादा अच्छा स्ट्रॉन्ग सिलेक्शन होगा। तो इसीलिए इस प्रश्न का जो जवाब होगा वो बी ऑप्शन होगा। और आपको जो भी बच्चे मेरे साथ जुड़े हैं, अगर उनको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक करने से आपको आपसे हमें पता चलता है कि हमें बहुत ज़्यादा बच्चे पसंद कर रहे हैं। और अगर पहली बार जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मेरे दोस्त, मेरे फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ से आपको वीडियो की सारी नोटिफिकेशन मिलती है, जानकारियाँ मिलती हैं कि कौन सी वीडियो किस समय डाली गई और कौन सी वीडियो हमारे लिए यूजफुल है। जितना भी कंटेंट मैं आपके लिए डाल रहा हूँ ये आपकी परीक्षा में सक्सेस दिलाने के लिए ही है। तो आज मैं उम्मीद करता हूँ कि इतने प्रश्न आपको समझ में आए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमसे क्या पूछ रहा है? हमसे पूछा है नंद वंश का संस्थापक आपको बताना है। जैसा कि अभी हमने आपको बताया कि नंद वंश का संस्थापक कौन है, चार ऑप्शन दिए गए हैं। महापद्म नंद है, बी में लिखा है पंडुक है, सी में लिखा है घनानंद है और डी में लिखा है चंद्रगुप्त मौर्य है। अब आपको बताना है कि नंद वंश का संस्थापक कौन थे। तो चार ऑप्शन है, इन्हीं में से कोई एक राइट है। आपको बताना है कि वो कौन सा ऑप्शन राइट है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि साथियों को पता होगा कि नंद वंश का संस्थापक अभी मैंने बहुत बार बताया है, तो वो महापद्म नंद है, यानी हमारा जो आंसर जाएगा वो ए ऑप्शन राइट जाएगा। देखिए यहाँ पर अगर बात करें, देखिए पंडुक और घनानंद ये सब नंदवंश के शासक हैं, उनके बाद हुए। और नंदवंश का अंतिम शासक की बात करें तो वो घनानंद है। अगर घनानंद को हराने के बाद मौर्य वंश की स्थापना हुई और मौर्य वंश का संस्थापक कौन बोला जाएगा? चंद्रगुप्त मौर्य बताया जाएगा। तो यहाँ तक एक प्रश्न में कई जानकारियाँ होती हैं और उन जानकारियों को आपको ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन को सही करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कह रहा है हमसे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कह रहा है कि नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया। अब आपको बताना है कि जो नंद वंश था उसको हराने के बाद किस वंश ने मगध पर शासन किया था। तो ए में लिखा है मौर्य वंश, बी में लिखा है शुंग वंश, सी में लिखा है गुप्त वंश और डी में लिखा है कुषाण वंश। तो इन चारों ऑप्शनों को अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको बताना है कि नंद वंश के पश्चात यानी जो नंद वंश है उसको ख़त्म होने के बाद कौन सा राजवंश आया था, ये आपको बताना था। तो वो था ए ऑप्शन यानी मौर्य वंश था। और नंद वंश का पश्चात मौर्य वंश का आया। मौर्य वंश की स्थापना किसने की? तो आप पता होना चाहिए चंद्रगुप्त मौर्य ने की। किसने? चंद्रगुप्त मौर्य ने। गुप्त मौर्य ने। इतना आपको पता होना चाहिए। तो आई होप, मैं उम्मीद करता हूं कि नंद वंश की के पश्चात कौन सा वंश आया, तो वो आया मौर्य वंश। और मौर्य वंश की संस्थापक कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य थे। तो ये आपको क्वेश्चन बहुत ज़्यादा अच्छे लगे होंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि यहाँ तक सारे प्रश्न बहुत अच्छे और आसान तरीके से मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है सेवनटीन के बाद एटीन आएगा और एटीन आपको बताना है कि कौन सा राइट है।
एटीन में पूछा गया है किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र की राजधानी पाटलिपुत्र को राजधानी के रूप में चयनित किया था, चयन किया गया। ए में लिखा है अजातशत्रु, बी में लिखा है कालाशोक, सी में लिखा है उदयन और डी में लिखा है कनिष्क। ये आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनाया था, ये आपको बताना है। चार ऑप्शन है, बहुत आसान तरीके से क्वेश्चन है और आपको बहुत ध्यानपूर्वक इसका आंसर देना है। जितने भी मेरे साथी मेरे साथ जुड़े हैं पहली बार, तो मैं उन्हीं से यही कहूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस वीडियो को क्या करना है, अपने दोस्तों के पास शेयर कर देना है। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल पर पहली बार जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। सब्सक्राइब करने से क्या होगा, सारी जानकारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेंगी और इससे आपको आने वाली सारी वीडियो मिलेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, इसमें जो आंसर होगा तो वो कौन सा होगा, तो आप बताओगे उदयन है, यानी सी ऑप्शन राइट है। यानी इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है, 19 कह रहा है कि गौतम बुद्ध के समय प्रसिद्ध बौद्ध वैद्य जीवक किसके दरबार से संबंधित था। अब वही हमने प्रश्न पीछे डिस्कस किया था, वही फिर से क्वेश्चन आ गया है। कह रहा है गौतम बुद्ध के समय प्रसिद्ध वैद्य जीवक किस दरबार के, किसके दरबार से संबंधित था, यानी किस, इसका संबंध जो वैद्य जी हैं जिनका नाम है जीवक, वो किससे संबंध रखते हैं, किसके दरबार में थे, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। ए में लिखा है बिंबसार, बी में लिखा है चंड प्रद्योत, सी में लिखा है प्रसेनजीत और डी में लिखा है उदयन। तो इन चारों ऑप्शन को अगर आप ध्यान से देखोगे तो मेरे साथियों, मेरे फ्रेंड्स, आपको पता चल जाएगा कौन सा ऑप्शन राइट है। तो यहाँ पर जो आंसर की बात करें तो आंसर कौन सा राइट है ये आपको बताना है। तो इसमें आंसर ए ऑप्शन राइट है, यानी इसमें ए ऑप्शन राइट है, यानी बिंबसार के दरबार में ये था। आई होप मैं इतना आपको तैयार हुआ होगा और यहाँ तक चीज़ें, हर चीज़ डिटेल बाय डिटेल समझ में आई होगी। ये क्वेश्चन वो क्वेश्चन है जो सबसे ज़्यादा आपका सिलेक्शन दिला सकते हैं, इसीलिए आपको धैर्य और पेशेंस के साथ सारी वीडियो देखिए। पूरी अगर वीडियो देखेंगे तो आपको पसंद आएगी वीडियो। और अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि निम्नलिखित राजवंशों को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए और फिर आपको बताना है कि कौन सा कालक्रम सही है।
ए में पहला जो कालक्रम है उसमें नंद वंश लिखा है, बी में लिखा है, दूसरे में शुंग वंश है, तीसरे में मौर्य वंश है और चौथे में हर्यक वंश है। तो इन वंशों में सबसे पुराना वो है हर्यक वंश, यानी चौथा ऑप्शन आना चाहिए पहले। तो चौथा ऑप्शन देखोगे तो ए में है, यानी बी में ऑप्शन है, तो यहाँ से आपका आंसर इतना ही समझ में आ रहा है। फिर देखिए हर्यक वंश के बाद अगर बात करें तो नंद वंश आता है, यानी पहला आना चाहिए। फिर उसके बाद शुंग वंश आता है, पुष्पमित्र शुंग, शुंग वंश नहीं, उसके बाद आपका आता है मौर्य वंश, तीसरा आना चाहिए, फिर चौथा आना चाहिए, तीसरे के बाद फिर आना चाहिए दूसरा। तो इनका क्रम आप देखोगे तो सबसे पहले हर एक वंश की स्थापना हुई, कि उसके बाद कौन सी नंद वंश की स्थापना हुई, उसके बाद मौर्य वंश की स्थापना हुई, उसके बाद शुंग वंश की स्थापना हुई, यानी इसमें बी ऑप्शन राइट है। तो बी ऑप्शन आपका राइट है। बहुत आसान तरीके से ये क्वेश्चन आते हैं और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन छुपी थी और बहुत सारी चीज़ें जिसको पता होंगी वही आंसर सही कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन है, उत्तर प्रदेश में बौद्ध और जैन जैनों दोनों के प्रसिद्ध तीर्थ स्थल कहाँ स्थित हैं, ये आपको बताना है। ए में लिखा है सारनाथ, बी में लिखा है कौशाम्बी, और सी में लिखा है कुशीनगर और डी में लिखा है देवी पाटन। तो इन चारों ऑप्शन को आप ध्यानपूर्वक देखोगे कौन सा ऑप्शन राइट है ये आपको बताना है। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कौन सा ऑप्शन राइट है ये आपको बताना है साथियों। तो इसमें जो आंसर होगा वो कौशाम्बी होगा, यानी बी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या कह रहा है, भगवान महावीर का प्रथम शिष्य था। अब आपको बताना है महावीर का प्रथम शिष्य कौन था। ए में लिखा है जामिल, बी में लिखा है यशोद, सी में लिखा है विपिन और डी में लिखा है प्रभास। तो इन चारों ऑप्शनों को अगर आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन राइट है, तो यहाँ पर जो भगवान बुद्ध है यानी गौतम बुद्ध का प्रथम शिष्य कौन था ये आपसे पूछा गया। तो गौतम यानी गौतम बुद्ध नहीं, भगवान महावीर स्वामी, सॉरी बेटा मेरे मुंह से निकल गया। तो भगवान महावीर स्वामी का प्रथम शिष्य कौन था ये आपको बताना है। तो इनका प्रथम शिष्य इनका दामाद ही था जिनका नाम था जमा जामिल। तो जे ऑप्शन बी सही है, ए ऑप्शन राइट है, बी नहीं बेटा, ए ऑप्शन राइट है। क्या हो रहा है, कहते कुछ है बोलते कुछ और है, टिक और कुछ लग रहा है, तो इसमें थोड़ी सी मिस्टेक हो रही है। चलिए आई होप, मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Question number twenty two twenty three क्या कह रहा है कि जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान का क्या अर्थ है, क्या शब्द है, के लिए क्या शब्द है। ये पूर्ण ज्ञान है, यानी हमने कहा कि आपको पूर्ण ज्ञान प्राप्त हो गया, उसे जैन परंपरा के अनुसार क्या कहा जाता है। जिन कहा जाता है, रत्न कहा जाता है, कैवल्य कहा जाता है या निर्वाण कहा जाता है। तो इन चारों ऑप्शनों को आप ध्यानपूर्वक बताओगे तो फिर आपका आंसर सही हो जाएगा। तो देखिए, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है, तो वो है कैवल्य है, यानी सी ऑप्शन राइट है। इस प्रश्न का जो ऑप्शन होगा वो सी ऑप्शन राइट होगा। तो कैवल कैवल्य इसका सही आंसर है, क्योंकि पूर्ण ज्ञान जब प्राप्त हो जाता है तो वहाँ पर एक शब्द प्रयोग किया जाता है कैवल्य। तो पूर्ण ज्ञान के लिए जो शब्द आता है वो कैवल्य है, इसीलिए इस प्रश्न का जवाब क्या होगा, सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर क्या है। लिखा है बुद्ध के उपदेश किससे संबंधित है। ये आपको बताना है कि बुद्ध के उपदेश हैं वो किससे संबंधित हैं, ये आपको बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, कौन सा ऑप्शन राइट है ये आपसे पूछा गया है। ए में लिखा है आत्मा संबंधी विवाद, बी में लिखा है ब्रह्मचर्य, सी में लिखा है धार्मिक कर्मकांड, डी में लिखा है आचरण की शुद्धता एवं पवित्रता। तो बुद्ध के उपदेश हैं किससे संबंधित हैं, इन चारों ऑप्शनों में आपका बताना है कि कौन सा ऑप्शन राइट है। तो इस प्रश्न का अगर सही जवाब देखा जाए तो मेरे साथियों, मेरे फ्रेंड्स, कौन सा होगा, तो आप कहोगे सर डी वाला ऑप्शन राइट है, क्योंकि आचरण की शुद्धता और पवित्रता बहुत ज़रूरी है। ये बुद्ध धर्म के उपदेश हैं, बौद्ध परंपरा के अनुसार ये माना जाता है, क्योंकि जिस बच्चे का आचरण अच्छा होगा और जितना भी उतना ही ज़्यादा पवित्र माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर क्या है, ट्वेंटी फाइव। संसार अस्थिर क्षणिक है और क्षणिक है, ये कथन जो दिया गया है किससे संबंधित है ये आपको बताना है। ए में लिखा है बौद्ध, सी में लिखा है, बी में लिखा है जैन, सी में लिखा है गीता और डी में लिखा है वेदांग वेदांत। तो इन चारों ऑप्शनों में आपको कौन सा ऑप्शन राइट है ये आपको बताना है। वेदांत है, गीता है, जैन है, बौद्ध है, इनमें से कौन सा ऑप्शन राइट है ये आपको बताना है। देखिए संसार जो अस्थिर है और क्षणिक है, ये कहा गया है किसमें, बौद्ध धर्म में कहा गया है कि संसार जो है वो क्षणिक है और अस्थिर है। कैसा है, क्षणिक है और अस्थिर है, तो इसलिए इसका जवाब क्या होगा, ए ऑप्शन राइट होगा। आई होप, मैं उम्मीद करता हूं कि यहाँ तक सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, किसी भी प्रकार से किसी भी स्टूडेंट को कोई भी समस्या नहीं आई होगी। आज के लिए जितनी भी चीज़ें लाए हैं और ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी। जो भी विद्यार्थी मेरे साथ पहली बार जुड़े हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार जुड़े हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने दोस्तों के पास वीडियो को शेयर कर देना।
और नेक्स्ट टाइम ऐसे ही सुपर फास्ट रिवीजन करने के लिए हमारे साथ जुड़ जाइए, क्योंकि अब आपको सिलेक्शन लेना है, हर हाल में लेना है, UP Police में सिलेक्शन लेकर ही जाना है। तो ये वर्दी आपकी है, आपको लेनी है और इसीलिए मेहनत करनी है और आपको ही करनी है। तो आज के लिए इतना ही। सभी प्यारे साथियों के लिए जय हिंद, नमस्कार। जो भी मेरे साथ पहली सा पहली बार जुड़े हैं और वीडियो बहुत पसंद आई हो तो कमेंट करके हमें जय हिंद जरूर भेजिए। आज के लिए इतना ही। सभी प्यारे साथियों के लिए नमस्कार, जय हिंद।